पास relation between wave velocity and particle velocity, ठीक है। इसको समझने के लिए मुझे एक इक्वेशन डायरेक्ट लिखनी पड़ेगी। वो है हमारे पास क्या, velocity of particle is equal to minus V del Y, ठीक है, क्या हुआ यहाँ पे डेल वाई है, ठीक है, डेल वाई अपॉन में डेल एक्स। ये मेरे पास एक इक्वेशन है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे ये सर वी पी क्या है, अगर इसको समझना चाहें वी पी क्या है, तो यहाँ पे जो वी पी है वो velocity of particle है, ये है velocity of particle. अगर दूसरे में ये पूछ ये वी क्या है, तो ये वी हमारे पास है velocity of wave वाली है, ये क्या है velocity of wave, ठीक है बच्चे। अगर वहीं मैं इसको पूछूं ये चीज़ क्या है जो ब्रैकेट के अंदर है, ये चीज़ क्या है, ये हमारे पास slope of Y X, slope of Y और एक्स का स्लोप है। सर कैसे अंडरस्टैंड नहीं हो रहा, देखो इसको समझने के लिए मैं ग्राफ ड्रॉ करता हूँ सिंपल सा, फिर इसको अंडरस्टैंड करते हैं। ये मेरे पास एक सिंपल सा ग्राफ है, पहले इसको मैं ड्रॉ करता हूँ। ये ग्राफ कैसा है सर, ये ग्राफ कैसा है, यहाँ पे जो ग्राफ ड्रॉ कर रहा हूँ मैं कर रहा हूँ वाई एक्सिस का, ठीक है, वाई वर्सेस एक्स का। अच्छा, इसमें एक स्लोप ड्रॉ करता हूँ मैं ऐसे करके, ये मैं एक ड्रॉ करता हूँ सिंपल सा ग्राफ, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, अगर आप इधर की तरफ जाते हो तो एक्स चेंज हो रहा है, मतलब पोजीशन चेंज हो रही है। यहाँ पे particle है एक, मैं इसको दूसरे कलर से बनाता हूँ, यहाँ पे particle, यहाँ पे particle, यहाँ पे particle, यहाँ पे particle, मतलब हर पॉइंट पे एक particle है। अगर आप एक्स को चेंज कर रहे हो तो आपके पास क्या चेंज हो रहा है, आप यहाँ से देख रहे हो, यहाँ पे एक्स की वैल्यू कुछ और है, है ना, यहाँ पे एक्स की वैल्यू कुछ और है। अगर आपने एक्स की वैल्यू चेंज की तो particle चेंज हो गया। मान लो ये particle ये है, ये particle बी है। अगर आपने एक्स की वैल्यू चेंज करी, यहाँ से एक्स यहाँ तक गई तो particle चेंज हो रहा है। ध्यान रखना सर, वाई और एक्स के ग्राफ में अगर एक्स को चेंज करते हो, एक्स को अगर चेंज करते हो तो क्या चेंज होता है, particle. समझ में आ रहा है, मतलब particle चेंज कर रहे हो आप। अच्छा, नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करते हैं कि सर जो ये वाली इक्वेशन है, क्या मैं इस इक्वेशन को ये लिख सकता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ V P is equal to minus V, और ये मेरे पास क्या है, ये देखो ये है slope of Y x का, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा slope of y with respect to x, ठीक है, ये मेरे पास आता है। अच्छा, नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे, इसको समझने के लिए एक छोटा सा ग्राफ समझते हैं, ठीक है। इसमें समझते हैं कि पार्टिकल की वेलोसिटी कैसे निकाली जाती है, ठीक है। सबसे पहले मैं एक सुंदर सा काम करता हूँ कि ये जो ग्राफ है मेरे पास इधर की तरफ है ना, इसका मतलब ग्राफ कहाँ पे है, जो, जो वेव है ये क्या है, ये देखो ये वाली चीज़ क्या वेव है, ये वेव है, ये पूरी एक वेव है, ठीक है, ये वेव है, ये वेव इधर को ट्रैवल कर रही है। मतलब आप यहाँ पे क्या देख पा रहे हो, यहाँ पे देख पा रहे हो जो वेव है सर, जो वेव है वो ट्रैवल कर रहा है along positive x direction, along positive x direction, positive x direction, ठीक है। अच्छा, इतनी बात समझ में आ गई आपको, है ना। तो मतलब वेलोसिटी क्या है आपके पास यहाँ पे इधर की तरफ है, पॉजिटिव है, इधर की तरफ वेलोसिटी है ना, वेव इधर को मूव कर रहा है ना, तो वेलोसिटी वेव क्या है इधर की है, तो आप पॉजिटिव ही लोगे, वो मैंने आपको ऊपर लिखा दिया है, पॉजिटिव लिया है। अच्छा ठीक है सर, ये बात समझ में आती है। अच्छा एक छोटी सी चीज़ और समझनी है यहाँ पे, फिर हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। छोटी चीज़ ये समझनी है, पहले मैं आपको समझा दूँ सारा, फिर समझ में आना स्टार्ट हो जाएगा। ये मेरे पास एक, अ, ग्राफ है, मान लो ये वाला एक ग्राफ है। अच्छा, ग्राफ में अगर ऐसे स्लोप होता है, ऊपर की तरफ ऐसे होता है, तो जो स्लोप होता है उसको हम कैसा लेते हैं, पॉजिटिव लेते हैं। कैसा लेते हैं, पॉजिटिव लेते हैं। अगर ये ऐसा हुआ तब हम कैसा लेते हैं, एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट बस, ठीक है। अगर, अगर ये स्लोप, अगर ये स्लोप ऐसा हुआ तो हम स्लोप कैसा लेते हैं, नेगेटिव लेते हैं, स्लोप हम लेते हैं नेगेटिव। चलो अब ये चीज़ ध्यान में रखते हुए हम इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पे आओ। अच्छा, मैं यहाँ पे बात करूँगा आपसे, यहाँ से लेके यहाँ तक की बात करूँगा। ये ग्राफ है ना आपके पास, यहाँ से लेके यहाँ तक की बात करूँगा। जब मैं यहाँ से यहाँ तक की बात कर रहा हूँ, आपके पास देखो जो वेलोसिटी है, मैं पहले इक्वेशन लिखता हूँ ना, पहले इक्वेशन लिखते तो भी समझ में आएगा। इक्वेशन क्या है मेरे पास, इक्वेशन मैं यहीं लिख देता हूँ, V P is equal to minus V, ठीक है। उसके बाद क्या था, डेल वाई अपॉन में डेल एक्स, ये आपके पास था, ठीक है सर। अच्छा, ये, ये, ये चीज़ तो आपके पास स्लोप होती है, ये तो आपको पता है ये स्लोप होती है। देखो स्लोप की बात करेंगे, ऐसे ऊपर को है ना, ऐसे ऊपर को है, देखो जब ऊपर को होता है, यहाँ पे देखो जब ऊपर को होता है, ये देखो ऊपर को है ना, तब स्लोप कैसा होता है, पॉजिटिव। तो ये वैल्यू तो आपके पास पॉजिटिव आ गई, ये वैल्यू कैसी आ गई आपके पास, ये वाली पॉजिटिव आ गई, ठीक है, पॉजिटिव आ गई। अच्छा, वेलोसिटी तो पॉजिटिव है ही है, वेलोसिटी भी क्या है इसकी, पॉजिटिव है, क्योंकि देखो वेलोसिटी हमेशा, इसकी तो वेलोसिटी हम हमेशा सब हर जगह की वेलोसिटी पॉजिटिव रहेगी, क्योंकि हमने पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन यहाँ पे कंसीडर किया है, ठीक है। अच्छा, तो वेलोसिटी भी, ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, तो ये स्टेटमेंट पॉजिटिव पॉजिटिव, या यहाँ पे नेगेटिव साइन है, मतलब ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, तो क्या बन जाएगा सारा, और नेगेटिव बन जाएगा। तो वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल क्या आ गया हमारे पास, नेगेटिव आ गया। तो यहाँ पे जो वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल हम ड्रॉ कर देंगे वो नेगेटिव है, नीचे की तरफ है ऐसे, यहाँ पे velocity of particle है वो कैसा है, नीचे की तरफ है ऐसे, यहाँ पे तो जीरो हो जाता है। ठीक है सर, अब समझ में आया। अगर आपको यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक के निकालने के लिए बोले velocity of particle तो कैसे निकालोगे? आपसे पूछा जाएगा अपवर्ड है कि ऊपर है कि नीचे की तरफ है, तो हम कैसे बताएंगे? देखो उसको बताने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये स्लोप है ना आपके पास, मैं आपको सिंपल समझाने की कोशिश करता हूँ। ये मेरे पास क्या है, एक स्लोप है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये ऐसे नीचे को है ना, ऐसे नीचे को है, नीचे को ये वाला है, नीचे को ऐसे है ना ये वाला। तो देखो अब मेरी बात सुनो, ये नीचे को है, है ना, तो स्लोप कैसे है, नेगेटिव। स्लोप कैसा है, नेगेटिव। मैं इसको मिटा के दोबारा से सुंदर से आपको समझाता हूँ, ठीक है। स्लोप कैसा आपके पास, नेगेटिव है, तो ये आपके पास नेगेटिव हो गया। वेलोसिटी तो हमेशा पॉजिटिव ही रहेगी क्योंकि आगे की तरफ ही जा रहे हैं हम लोग, तो वेलोसिटी तो पॉजिटिव ही लेनी है। देखो पॉजिटिव नेगेटिव, और ये भी क्या आपके पास नेगेटिव, नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, और नेगेटिव नेगेटिव, ये देखो क्या बन जाता है, पॉजिटिव बन जाता है सर। मतलब पॉजिटिव होगा तो velocity of particle क्या आ जाएगा पास, पॉजिटिव आ जाएगा, मतलब ऊपर की तरफ, मतलब ऊपर की तरफ। Velocity particle आपके पास क्या से आ गई, ऊपर की तरफ आ गई। अब बात आपको समझ में आ गई होगी ना। और इधर कैसे हो जाएगी, नेगेटिव, क्योंकि स्लोप कैसा है यहाँ पे, पॉजिटिव। ठीक है बच्चे, कोई डाउट यहाँ तक कोई डाउट नहीं है। तो यही हमारे पास टॉपिक था। टॉपिक था हमारे पास क्या, relation between wave velocity and particle velocity, ये हमारे पास टॉपिक था, तो हमने अच्छे से कवर कर लिया। ठीक है, बाकी जो समझ ना आए तो आप W W dot Studypur dot com पे जाओ, वहाँ पे नीचे मैसेज का सेक्शन है, वहाँ पे आप अपने क्वेश्चंस कमेंट कर, आ, मैसेज कर सकते हो, मैं उसके ऊपर वीडियो बना के आपको भेज दूंगा। अच्छा, नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करेंगे, नेक्स्ट यहाँ पे एक क्वेश्चन हमारे पास बहुत ही प्यारा, कहता है a transverse sinusoidal wave move along string in positive x direction. ठीक है, देखो मैं आपको सिंपल तरीके से कराता हूँ। यहाँ पे जो वेव है वो कैसा बोला गया आपके पास, पॉजिटिव बोला गया ना, मतलब पॉजिटिव डायरेक्शन में क्या कर रहा है वो, ट्रैवल कर रहा है, ये आपको बोला गया है। ठीक है सर, तो आपके पास स्लोप तो पॉजिटिव, मतलब कि ये इधर की वेलोसिटी है, वेलोसिटी आपके पास क्या आ गई, पॉजिटिव आ गई, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आपको एक चीज़ और दिया गया है यहाँ पे, देखो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन दिया गया है, स्पीड क्या है, टेन सेंटीमीटर है, मतलब यहाँ पे velocity of wave आपको गिवन है। Velocity of wave कितना है आपके पास, आप बोलोगे सर टेन सेंटीमीटर पर सेकेंड आपको गिवन है। और क्या गिवन है आपके पास यहाँ पे, वेव लेंथ गिवन है कितना, जीरो पॉइंट फाइव मीटर। आपके पास वेव लेंथ भी गिवन है कितना बच्चे, आप बोलोगे जीरो पॉइंट फाइव मीटर। और क्या गिवन है आपके पास, यहाँ पे देखना चाहेंगे amplitude टेन सेंटीमीटर। और क्या गिवन है आपके पास, amplitude कितना, टेन सेंटीमीटर। ये भी बात क्लियर होती है। अच्छा, हमें बताना क्या है, देखो एट पर्टिकुलर टाइम, ऐसे वेव मान लो ट्रैवल कर रहा है, वेव ट्रैवल कर रहा है, मतलब एक पर्टिकुलर टाइम पे स्नैपशॉट ले ली हमने, एक फोटो खींच ली और ये पी पॉइंट, यहाँ पे एक पी पॉइंट ये रुक गया है ना। कहते हैं velocity of P point when its displacement is five centimetre, जब इसकी ये displacement, ये वाली जो displacement कितनी है फाइव सेंटीमीटर है, तो इसकी velocity क्या रही होगी। सर बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, देखो कैसे। सबसे पहले हम velocity का फॉर्मूला लिख लेते हैं, V P is equal to minus V, ठीक है, क्या फॉर्मूला था, डेल वाई अपॉन में डेल एक्स, ये फॉर्मूला हमने पढ़ा, ठीक है सर, ठीक है, ये फॉर्मूला पढ़ा। अच्छा स्लोप देखो क्या है, ये इस पॉइंट पे निकालने को बोला ना, तो ये नीचे ऐसे बनेगा ना, ऐसे बनेगा, नीचे की तरफ बनेगा, ऐसे बनेगा। स्लोप कैसा आ गया मेरे पास, नेगेटिव आ गया स्लोप। स्लोप कैसा आ गया, ये कैसा आ गया स्टेटमेंट आपके पास सर, ये तो नेगेटिव आ गया। velocity positive x direction बोल दिया ना उसने, मतलब ये कैसा है, पॉजिटिव, और ये तो आपके पास है ये नेगेटिव। ये तीन चीज़ें हमारे पास बनकर आ गई, यहीं से आंसर निकल के आ जाएगा सर। तो ये नेगेटिव, ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव, तो ओवरऑल क्या बन जाएगा, पॉजिटिव। मतलब जो velocity ऑफ particle है वो कैसा है, पॉजिटिव है, ठीक है सर। मतलब ये नेगेटिव वाला आंसर तो हो नहीं सकता, इसको मैं पहले ही कैंसिल कर देता हूँ। ये नेगेटिव वाला भी नहीं हो सकता, ये भी कैंसिल कर सकता हूँ। देखो एक आंसर तो ये पॉजिटिव वाला हो सकता है, एक ये पॉजिटिव वाला हो सकता है। इसमें देखो under root three pi by fifty J cap है, इसमें क्या है, under root three pi by I cap है। आई कैप का मतलब एक्स डायरेक्शन, आई कैप का मतलब एक्स डायरेक्शन। अब आपको पता है आई कैप का मतलब एक्स डायरेक्शन होता है, मतलब इधर की तरफ। तो particle तो इधर मूव ही नहीं करता, particle तो हार्मोनिक मोशन करता है, ऊपर नीचे मूव करता है। मतलब particle वाई की डायरेक्शन मूव करता है, मतलब जे की डायरेक्शन में मूव करता है। जे क्या होता है, वाई डायरेक्शन, समझ में आ रहा है। आई एक्स डायरेक्शन। Particle ये पी जो है ये आगे पीछे नहीं करता ऐसे करके, एक्स डायरेक्शन नहीं मूव करता। कैसे मूव करता है, सिंपल हार्मोनिक मोशन, ऊपर नीचे मूव करता है, मतलब ये वाई के डायरेक्शन मूव करता है। इसका मतलब ये आंसर भी नहीं है, ये आंसर है आई कैप वाला, ये particle की velocity है। ठीक है बच्चे, ओके।